तो hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज का वीडियो जो है वो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड रिक्वेस्ट करूंगा आज का वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना। फ्रेंड अगर आपके कार के अंदर लाइक जो Coolant है और जो Engine Oil है अगर वो साथ में कंबाइन हो रहा है, लाइक साथ में अगर मिक्स हो रहा है आपके इंजन कंपार्टमेंट के अंदर या फिर कंबशन चैम्बर के अंदर, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगा कि इस चीज़ को किस तरह से आप सही करा सकते हो और आखिर ये इशू किस वजह से होता है और क्या चीज़ सही कराना आपको ज़रूरी है। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड बहुत से ऐसे व्हीकल्स के अंदर हमें बहुत मेजर इशू देखने को मिलता है। लाइक बहुत सी ऐसी व्हीकल होती है जिसका Engine Oil और जो Coolant होता है वो इंजन के अंदर मिक्स हो जाता है और ऐसे कंडीशन में वो इंजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी क्रिएट कर देता है। सो फ्रेंड अगर आपको ये पता चल गया कि आपका जो व्हीकल का Engine Oil है और जो Coolant है वो मिक्स हो रहा है आपके इंजन के अंदर, तो इसका सिर्फ एक ही कॉमन इशू होता है, वो होता है इंजन हेड गैस्केट का। मीन्स कभी भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है लाइक Engine Oil और Coolant जो है अगर मिक्स हो रहे हैं आपके इंजन के अंदर, तो आप सीधा सीधा ये समझ लो कि आपके इंजन हेड गैस्केट का आपको काम है, वो चीज़ आपको सही करवाना पड़ेगा। और ये एक मेन एक ही इशू है जिसके वजह से ये चीज़ होती है। बाकी ऐसे कोई इशू और भी होते हैं लेकिन वो नेग्लिजिबल है, मीन्स उसे हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि वो बहुत ही रेयर केस में होते हैं और मैक्सिमम होते ही नहीं है, हम ये भी कह सकते हैं। लेकिन जो कॉमन इशू है वो इंजन हेड गैस्केट का ही होता है। उस वजह से जो Engine Oil है और जो Coolant है वो इंजन के अंदर मिक्स हो जाते हैं। अब पहली चीज़ तो मैंने जैसे आपको बता दिया, कभी भी ऐसा इशू आता है तो इंजन हेड गैस्केट जो है वो आपको रिप्लेस कराना ज़रूरी है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप उस व्हीकल को ज़्यादा ड्राइव ना करें, इमीडिएटली जो भी लोकल मैकेनिक है या फिर सर्विस स्टेशन है वहाँ पे आप लेके जाए और इंजन हेड गैस्केट का जो वर्क है लाइक उसे रिप्लेसमेंट आप करा लीजिए और आपका ये जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये इतना भी आसान नहीं है कि आप सिर्फ गए और इंजन हेड गैस्केट आपने चेंज करा लिए और ये इशू आपका सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि अब Engine Oil और Coolant अगर साथ में मिक्स हुआ है तो वो जो Solution है वो हर एक कंपार्टमेंट में आपके फ्लो हुआ होगा, तो वो चीज़ को भी निकालना ज़रूरी है। लाइक हो सकता है वो कंबशन चैम्बर में भी चला गया हो तो वहाँ से भी उसे क्लीन करना ज़रूरी है। हो सकता है आपके एग्जॉस्ट के अंदर तक वो पहुँच गया हो तो वहाँ से निकालना भी ज़रूरी है। और ऐसे काफ़ी सारे जो कंपोनेंट्स है वहाँ तक वो Engine Oil और जो Coolant का मिक्सचर है वो पहुँच जाता है, तो उसे क्लीन करना भी ज़रूरी है और हेड गैस्केट चेंज कराना भी ज़रूरी है। तो ये एक मेजर इशू मैंने आपको बताया, ये ही आपकी प्रॉब्लम हो सकती है अगर ऐसा इशू आ रहा है तो इंजन हेड गैस्केट का इशू है, उसे आप जाके सॉल्व कराओ, रिप्लेस कराओ, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। अब मैं ये भी आपको क्लियर कर लेता हूँ कि इसके symptoms होते कहाँ हैं और आपको किस तरह से पता चलेगा कि Engine Oil और आपका Coolant जो है वो आप गाड़ी के अंदर मिक्स हो रहा है। तो सबसे पहले जो आपका Coolant रिजर्वर टैंक होता है जिसके अंदर Coolant प्रेजेंट होता है, उसे आप ओपन करिए और उसका कलर आप चेक करिए। अगर आपके व्हीकल के अंदर ग्रीन कलर का Coolant यूज होता है लेकिन जब ये प्रोसेस होंगी लाइक Engine Oil अगर उसके अंदर मिक्स होगा तो उसका कलर जो है वो मिल्किश टाइप हो जाएगा। लाइक आप कह सकते हो लाइट ब्राउन या डार्क ब्राउन भी उसका कलर हो सकता है। तो ये कलर आप चेक करो, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि उसके अंदर कुछ आपको इंप्योरिटीज दिख रही है या फिर उसका कलर काफ़ी ज़्यादा खराब दिख रहा है, गंदा दिख रहा है, लाइक ब्राउन कलर का या डार्क ब्राउन में आपको दिख रहा है, तो आप समझ जाओ कि Engine Oil जो है वो आपके Coolant के साथ मिक्स हो गया है और मिक्स हो रहा है। सेकेंडली, अगर इससे भी नहीं समझता है तो आपकी जो Engine Oil डिप स्टिक होती है उसे आप निकालिए, उस पर लाइक आप चेक करिए कि आपको डिप स्टिक निकाल के कि उसके ऊपर Coolant का कोई सोल्यूशन तो आपको नहीं दिख रहा है, लाइक Coolant जैसा तो कोई आपको सोल्यूशन नहीं दिख रहा है, क्योंकि अगर मिक्स हो रहा है दोनों चीज़ें तो वो सम तक भी आपके आएगा, Engine Oil सम जो है, और आपके Coolant रिजर्वर टैंक तक भी वो आपको प्रेजेंट देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ दोनों आप चेक करो। इसके अलावा एक सिम्टम ये भी है कि अगर वो आपके कंबशन चैम्बर तक पहुंच गया है, लाइक Coolant और Engine Oil का मिक्स, तो आपके vehicle के अंदर ब्लैक स्मोक भी आपको देखने को मिलेगा और समटाइम व्हाइट स्मोक भी देखने को मिलेगा। तो अगर कंबशन चैम्बर में Coolant का अमाउंट ज़्यादा हो जाए, अगर वो कंबशन चैम्बर में जाके बर्न हो जाए तो व्हाइट स्मोक आपको देखने को मिलेंगी। अगर ऑयल की क्वांटिटी अगर ज़्यादा हो उसमें Coolant के अंदर में तो आपको ब्लैक स्मोक भी देखने को मिलेगा। तो ये भी एक सिम्टम है, अगर आपको काफ़ी ज़्यादा ब्लैक स्मोक या व्हाइट स्मोक देखने को मिल रहा है तो आप ये समझ जाओ कि Engine Oil और Coolant जो है वो आपके कंबशन चैम्बर तक पहुंच गया है। और अगर ये प्रॉब्लम आपकी vehicle में आ भी गई है तो टेंशन लेने की बात नहीं है। सबसे पहले तो आप किसी भी लोकल मैकेनिक के पास चले जाइए, वहां इंजन हेड गैस्केट जो है उसे आप चेंज करवा लीजिए। बहुत से टाइम होता है कि इंजन हेड गैस्केट जो होता है उसके अंदर लीक्स हो जाते हैं या फिर क्रैक्स आ जाते हैं, उस वजह से भी ये दोनों चीज़ें मिक्स हो जाती है। तो ये चीज़ आपको करवाना ज़रूरी है और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ऐसी vehicle को ज़्यादा ड्राइव ना करें। जैसे भी आपका मैक्सिमम पॉसिबल होता है उस vehicle को आप लोकल मैकेनिक या सर्विस स्टेशन ज़रूर लेके जाए और जल्द से जल्द ये चीज़ कराना ज़रूरी है। अदरवाइज अगर ये कंबशन चैम्बर तक पहुंच गया ज़्यादा क्वांटिटी में तो हाइड्रोलॉक भी वहाँ हो सकता है, इंजन आपका सीज भी हो सकता है, इंजन के अंदर वियर एंड टीयर भी ज़्यादा बढ़ सकता है। तो ये चीज़ अवॉइड करने के लिए जल्द से जल्द हो सके तो आप लोकल मैकेनिक के पास जाके इंजन हेड गैस्केट का वर्क करवा लीजिए। तो अगर आपके कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।